बाद कुछ मनोवाज्यानिक दिक्कते भी होने लगती है जिनमें एक दू घंटे तक शौक हो जाना जैसे छोटे मोटे मनोवाज्यानिक प्रभाव से लेकर डिप्रेशन और आत्मात्या जैसे दुश परिणाम शामिल होते हैं तो बिजली गिरने की स्थिती में इन बातों का ध्यान रखना आवश्यक है नमबर एक अगर बिजली यां कड़क रही हो तो किसी बड़ी इमारत या कार में शरण ले खोले मैदान या पहाड़ी की चोटी में हैं तो वहां से हड़ चाएं लंबे और ऐसे पेड़ के नीचे शरण न लें जो इकलावता हो पानी में हो तो किनारे पर पहुँचे नमबर दो अगर किसी बड़ी गिर जाए तो फॉरण डॉक्टर की मदद मांगे ऐसे लोगों को छूने से आपको कोई नुकसान नहीं पहुँचे नमबर तीन अगर किसी पर बिजली गिरी है तो फॉरण उनकी नब्स जाचे और अगर आप प्रतम उपचार देना चाहते हैं तो जरूर थे बिजली गिरने से अकसर दो जगों पर जलने की आशांका रहती है वो जगह जहां से बिजली का जटका शरीर में प्रवेश किया और जिस जगह से उसका निकास हुआ जिसे पैर के तलवे नमबर चार ऐसा भी हो सकता है कि बिजली किरने से व्यक्ति की हड्डियां तूट गई हो या उसे सुनना या दिखाई देना बंध हो गया हो इसकी जाल जरूर करें नमबर पांच बिजली किरने के बाद तुरंट बाहर ना निकले अधिकांश मौते तूफान गुजर जाने के तीस मिनट बाद तक बिजली किरने से होती है नमबर चार अगर बादल गरज रहे हो और आपके रॉंगटे काड़े हो रहे हैं तो ये इस बात का संकेत है कि बिजली किर सकती है ऐसे में नीचे दुबक कर पैरों के बल बैट जाएं आपने हाद घुटने पर रख लें और सर दोनों घुटनों के बीच इस मुद्रा के कारण आपका जमीन से कम से कम समपर्क होगा नमबर साथ छत्री या मोबाइल फोन के इस्तमाल बिलकुल ना करे धातू के जरिये बिजली आपके शरीर में घुट सकती है ब्रिटिश मेडिकल जनरल में छपा है कि कैसे पंदरा साल की एकिशोरी पर बिजली तब गिर गई जब वो मोबाइल इस्तमाल कर रही थी उसे दिल का दौरा पात है नमबर आठ यह मिथक है कि बिजली एक ही जगह पर दो बार नहीं गिर सकती दोस्तों हम और आप हसी मजाक में नजाने कितने चाहे अंचाहे मैसेजेस शेयर कर देते हैं परिवार और दोस्तों में तो क्यों ना इस मौनसून अपने अपनों की सुरक्षा के लिए इस वीडियो को भी शेयर करें और इस बरसाथ के मौसम को सुरक्षत बनाएं है की नहीं अगर आपने भी कभी बिजली गिरने की घटना को करीब से देखा है या आपके साथ ऐसा कुछ घटा है तो प्लीज कमेंट सेक्षन में शेयर जरूर करें मिलते हैं फिर एक और दल्चप्स वीडियो के साथ धन्यवाद